जम्मू कश्मीर में एक बार फिर पुल्वामा जैसे हमला करने की साज़िश हुई लेकिन इस बार इसे नाकाम कर दिया गया हमला इस बार भी पुल्वामा में ही हुआ लेकिन इस बार निशाने पर सेना की पिट्रोल गाड़ी थी आईडी से किया गया ये हमला इतना जबरदस था कि सेना की गाड़ी के परखच्चे उड़ गया है सेना की ये वही कैस पर गाड़ी है जिससे निशाना बना कर आईडी प्लास्ट किया गया धमाका इतना जोरदार था कि गाड़ी के अगले हिस्से के परखच्य उड़ गए गाड़ी का टायर बुरी तरह से ख्रतिक रस्थ हो गया इतने बड़े धमाके में शीशों की तो पिसा आथ ही क्या थी ट्रैवर की तरफ का दर्वाजा गाड़ी के आगे लगा लोहा सब कुछ चकना चूर हो चुका है देखिये कैसे गाड़ी के कलपुर से तूट कर सड़क पर बिखर गए जब गाड़ी की ये हालत है तो इसमें सवार जवारों के हालत आप समझ सकते हैं इस हालत में भी इस गाड़ी को चला रहे ट्रैवर के सुच बूच ने बड़ा नुकसान होने से बचा लिया नाइंटी डू मिलिटरी बेस हॉस्पिटल जो की श्रिनगर में है वहां भेजा गया तीन की हालत बहुत खराब थी उनको जल्द से जल्द हेलिकॉप्टर से एवैकुएट करवा के वहां पहुचाया गया भारती सेना के सीनिर ओफिसर जो की समय चिनार कोर यानि 15 कोर यानि जिनके पास पूरी कश्मीर के जिविवारी है उनके मुताबिक उन्होंने हमें बताया है कि वाइकल बेस्ड आईडी है आतन के एक बार फिर भारत को दहलाने की ताक में थे वो बड़ी साज़िश को अंजाम देना चाहते थे हमले को पुलवामा के अरिहल के पास अंजाम दिया गया सेना का वहाँ जैसे ही अरिहल के एदगाह के पास पहुचा उसी वक्त दूसरी गाड़ी में लगे आईडी से धमाका कर दिया गया वहाँ चला रहे ड्रैवर, को पाइलट और केविन में बेठा तीसरा जवान गंभी रूप से घायल है हमला होते ही सेना के जवान बाहर निकल आई और फाइरिंग शुरू कर दी हमले में सेना के जवानों के साथ-साथ दो नागरिक भी घायल हो गए रविवार की शाम जीजगे पर हमला किया गया उसे ठीक 27 किलोमेटर दूर पुलवामा में ही जमू श्रिनगर हाइवे पर आतंकियों ने इसी साल 14 फरवरी को गाड़ी में आई डी ब्लास्ट करके CRPF की गाड़ी को उड़ा दिया था जिसमें 40 जवान शहीद हो गए थे इस बार भी हमले का तरीका पिलकुल वही था रविवार की शाम को जब सेना का इवहन गुजर रहा था उसी वक्त दूसरी गाड़ी में आई डी के जरीए हमला किया गया लेकिन इस बार आतंकियों नुकसान नहीं कर पाए इस बार नुकसान तो नहीं हुआ लेकिन अगर ये आर्मी का कैसपर वहीकल नहीं होता तो बड़ा नुकसान हो सकता था जिस तरह से गाड़ी के अगले हिस्से की जीधड़े उड़े हैं वो बहुत खतरनाक संकेते रहा है कैसपर वहीकल आईडी धमाकों से बचने के लिए ही बनाई जाते हैं 1400 किलो की ये गाड़ी बड़ा आईडी धमाका जिल सकती है कैसपर वहीकल 14-42 किलो तक का विस्पोर्ट सह सकता है अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये साजश कितनी बड़ी थी हमने के बाद पूरे इलाके में सर्च आउपरेशन शुरू किया गया और इस बार भी साजश के उंगली पाकिस्तान की तरफ उठ रही है ये समय बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस समय जहां और्लेंडो में जो FATF है यानि Financial Action Task Force पे एक तरीके सी ग्रे लिस्ट पाकिस्तान से ब्लेक लिस्ट में बनेगा उस पे पूरा फैसला आना है पाकिस्तान ये दावा कर रहा है कि हम Information शेयर कर रहे हैं और तीसी तरफ यहां पर जहां LOC पर लगातर फाइरिंग है इसके बाद हमले का अलर्ट भी जारी किया गया था पिछले दिनों आतंकी जाकिर मूसा की मौत के बाद घाटी में आतंकियों की कमर तूट कई है इसलिए वो बड़ी साजश करके लोगों का ध्यान भटकाने की फिराक में है इसलिए रविवार को आर्मी की गाड़ी पर हमला किया गया है शुनगर मैं मजूर मीर के साथ मनिश प्रसाद इंडिया टीवी झाल